दोस्तों नमस्कार शरक एलाज विश्करमा यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता है आज एक नया आदेश जारी हुआ है उस पर हम बात करेंगे उच मादमिक सिक्षक और मादमिक सिक्षक के अभ्यारतियों के मोबाईल नमबर और इमेल अपडेट करने के संबंद में आया है दोस्तों तो पूरी जानकारी क्या है हम आपको बता रहे हैं कि उच मादमिक सिक्षक एवं मादमिक सिक्षक की नियोजन जो प्रक्रिया के अंतरगत ऐसे अभ्यर्ती जिनके पीवी द्वारा पात्रता परिच्छा 2018 की आविदन पत्र में उल्लेखित मोबाइल नमबर एवं इमेल परिवर्तित हो गया है उनके मोबाइल नमबर एवं इमेल आईडी अपडेट करने की शुविधा आपके G2G लॉगिन पर उपलब्ध कराई जा रही है दोस्तों यहाँ पर समस जिला सिक्छा अधिकारी को यहाँ आदेशित किया गया है पत्र लिखा गया है 20 जन्वरी को यहाँ आदेश जारी हुआ है लोग सिक्छन संचाल नाले द्वारा जारी किया गया पत्र है और इसमें समझाया गया है कहा गया समस जिला सिक्छा अधि इडि या तो मोबाइल नंबर गुम हो गया आया किनी कारणों से उनके पास नहीं है इसी प्रकार email ID में भी परिवर्तन हो गया किनी कारणों से तो ऐसे अब भ्यारथियों के लिए यह सुविधा पुना प्रारम की गई है जिसमें उन्हें अपने mobile नमबर को या email ID को परिवर्तित करना है तो वह है जिलाश सिक्षा अधिकारी से पूरी प्रक्रिया करा करा सकते हैं जिसमें जिलाश सिक्षा अधिकारी अपने login g2g पर login करने के बाद ऐसे अभ्यहर्थियों के उपस्थित होने पर मोबाईल नमबर और इमेल आइडी अपडेट करने की प्रक्रिया करेंगे और उसका पूरा यहां दियागा है कि ब्राउजर जो रहेगा वह है ब्राउजर में पूरी प्रक्रिया की जाएगी फिर उसमें लॉग इन किया गया हुआ है प्रक्रिया पुरी इस पातर में समझायी गई है और समझहाने के बाद में उस अपडेट वाले की पूरी जानकारी यह जो अभ्यहरती अपडेट करााएगाiiii उसकी पूरी प्रोफाइल से या है सुनिश्चित कर दिया लिया जाए कि वास्त्विक अभ्यारती ही उपस्थित हुआ है ऐसे जितने अभ्यारती उपस्थित होते हैं एक पंजी में उनका अभिलेग संधारित करना होगा या है आदेश संचालक लोग सिक्षण मद्रदेश स जारी हुआ है दोस्तों नईने जानकारी के लिए आप हमसे जुड़ते रहें